Hello student, how are you? I am C.M.Dubey from Nucleon Academy. बच्चों, हम लोग इस समय इलेवेंथ क्लास की केमिस्ट्री आज पढ़ेंगे। इलेवेंथ क्लास की केमिस्ट्री में मैंने सिक्स वीडियो अभी तक यूट्यूब पर अपलोड कर दिया है। आज अगला क्लास हम लोग पढ़ेंगे significant figure. Significant figure figure बहुत ही इंपॉर्टेंट बच्चों टॉपिक है, ये फिजिक्स में भी है और केमिस्ट्री में भी है। तो आज हम आपको बताएँगे सिग्निफिकेंट फिगर कैसे निकालते हैं, इसका यूज क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों। तो हम लोग कंटिन्यू करते हैं सिग्निफिकेंट फिगर। देखिए सिग्निफिकेंट फिगर होता क्या है। तो सिग्निफिकेंट फिगर को समझने से पहले बच्चों कुछ टर्म्स आपको पता होना चाहिए। जैसे एक टर्म्स बार-बार यूज होता रहता है केमिस्ट्री में या फिजिक्स में, precise, precise and, and accuracy, precise and accuracy, ये टर्म आपको बार-बार जो है देखने को मिलेगा केमिस्ट्री में और फिजिक्स में दोनों जगह। तो प्रिसाइज और एक्यूरेसी का मतलब क्या होता है, इसको आप समझिए बच्चों। जैसे मान लेते हैं केमिस्ट्री का आप एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं और मान लेते हैं साल्ट एनालिसिस का एक्सपेरिमेंट आप कर रहे हो। साल्ट एनालिसिस के एक्सपेरिमेंट में मान लेते हैं आपसे कहा जाए टू ग्राम या थ्री ग्राम या फाइव ग्राम साल्ट आपको वे करना है। तो अगर एग्जैक्ट बोला जाए टू ग्राम या फाइव ग्राम या थ्री ग्राम, एग्जैक्ट अगर कोई भी वैल्यू बोला गया कि इतना साल्ट आपको वे करना है, तो जो एग्जैक्ट वैल्यू बोला गया, जो फाइव है, थ्री है, टू है, वो एक्यूरेसी वैल्यू बोला जाएगा, एक्यूरेट वैल्यू या एग्जैक्ट वैल्यू या ट्रू वैल्यू उसे बोलेंगे। लेकिन क्या टू ग्राम या थ्री ग्राम या फोर ग्राम इसको वे करना इतना आसान है? इतना आसान नहीं है। केमिकल बैलेंस से अगर आप इसको वेट करोगे तो इतना आसान नहीं है एग्जैक्ट वैल्यू वे करना। तो अब क्या करते हैं, जैसे टू ग्राम अगर बोला गया या फाइव ग्राम बोला गया, तो अगर एग्जैक्ट आप उतना वे नहीं कर पा रहे हो तो फाइव ग्राम अगर बोला गया, जैसे आपसे कहा जाए फाइव ग्राम आप वे करिए, तो अगर आप फाइव ग्राम वे करते हो इसका मतलब ये जो हो जाएगा एग्जैक्ट वैल्यू है, एग्जैक्ट वैल्यू, एग्जैक्ट वैल्यू ये हो गया, और यही एग्जैक्ट वैल्यू बच्चों बोला जाएगा एक्यूरेट वैल्यू या एक्यूरेसी बोला जाता है।
एक्यूरेसी बोला जाएगा या एक्यूरेट वैल्यू बोला जाता है जो एग्जैक्ट है। लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि आप अगर 5 ग्राम नहीं भी वेट कर पा रहे हो तो 4.9 ग्राम वेट कर लो, या तो फिर आपसे कहा जाए 5.1 ग्राम वे कर लो, तो अगर ये वैल्यू है तो अब ये एग्जैक्ट वैल्यू के क्लोजनेस है, बहुत नज़दीक है, इस वजह से बच्चों इस वैल्यू को बोलेंगे प्रिसाइज वैल्यू। तो प्रिसाइज वैल्यू का मतलब होता है बच्चों कि जो एग्जैक्ट वैल्यू के क्लोज हो, मतलब एग्जैक्ट वैल्यू के एकदम नियरेस्ट हो, क्लोज हो, तो उसे प्रिसाइज वैल्यू बोलेंगे। और अगर जितना कहा जाए एग्जैक्ट उतना ही हो जाए तो उसे बोलेंगे एक्यूरेट वैल्यू या एक्यूरेसी। तो आप लिख सकते हैं बच्चों इसमें प्रिसाइज मीन्स होता है, प्रिसाइज मीन्स होता है closeness, closeness, closeness to the, closeness to the exact value, closeness to the exact value, या इसी को बोलते हैं ट्रू वैल्यू, एग्जैक्ट वैल्यू या ट्रू वैल्यू। मतलब एग्जैक्ट वैल्यू या ट्रू वैल्यू के जो क्लोजनेस वैल्यू होगा उसी को बोलेंगे प्रिसाइज वैल्यू। और एक्यूरेट वैल्यू का, को क्या बोलेंगे? एक्यूरेसी मीन्स होता है, means accuracy means, accuracy means होगा एग्जैक्ट वैल्यू, एक्यूरेसी मीन्स होगा बच्चों exact value, accuracy means exact value, जितना हो, अगर जितना बोला जाए उतना अगर आप मेजर कर रहे हो मतलब वो एग्जैक्ट वैल्यू। दो टर्म बच्चों आपके सामने और आता है, एक साइटन और एक अनसाइटन, अनसर्टेनिटी इन मेजरमेंट। तो ये आपको कैसे समझना है इसको आप ध्यान दीजिए। साइटन एंड अनसाइटन कैसे आपको समझना है ध्यान दीजिएगा बच्चों। देखिए जैसे मान लेते हैं 11.2 एम एल आप केमिस्ट्री का एक्सपेरिमेंट कर रहे हो और उसमें बोल दिया गया कि 11.2 एम एल, 11.2 एम एल कोई भी सॉल्यूशन अगर ले लिया जाए 11.2 एम एल, तो अब 11.2 जो होल नंबर है 11, this is a certain value, जो एग्जैक्ट नंबर जो होगा होल नंबर वो सर्टेन वैल्यू होगा, और जो डेसिमल के राइट साइड में होगा उसे, उस वैल्यू को बच्चों बोलेंगे अनसर्टेन। क्या बोलेंगे? अनसर्टेन। तो जो पहले लिखा जाता है वो सर्टेन है, जो डेसिमल के राइट साइड में जो डिजिट होगा वो अनसर्टेन वैल्यू बोला जाता है। अब देखिए बच्चों, जैसे अगर आपसे कहा जाता है, ऐसा कभी-कभी लिखा होता है केमिस्ट्री में या फिजिक्स में भी, ऐसा 11.2 और plus minus plus minus zero point one M L ऐसे दे दिया जाता है। तो इसका मतलब बच्चों ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अब ये एग्जैक्ट वैल्यू तो 11.2 है, लेकिन इसमें प्लस 0.1 ऐड भी हो सकता है और 0.1 माइनस भी हो सकता है। इसका मतलब यही हुआ कि जो 11.2 बच्चों है उसमें 0.1 ऐड भी हो सकता है और 0.1 निगेटिव सब्सट्रैक्ट भी हो सकता है। तो इसको हम ऐड अगर करेंगे तो 11.3 एम एल हो जाएगा और अगर हम इसको माइनस कर देंगे तो 11.1 एम एल हो जाएगा। तो यहाँ 11, यहाँ 11, जो 11 11 है ये बच्चों हो जाएगा एग्जैक्ट वैल्यू या साइटन, इसे हम साइटन बोलेंगे या एग्जैक्ट वैल्यू बोलेंगे। और इधर जो डेसिमल के इधर है, इधर राइट साइड में, तो ये बच्चों बोला जाएगा अनसाइटन वैल्यू, अनसाइटन। तो केमिस्ट्री में बार बार ये आपको यूज करना होगा तो आपको ये आना चाहिए। साइटन मीन्स क्या होता है, अनसाइटन मीन्स क्या होता है। तो जो डेसिमल के पहले होल नंबर में लिखा होता है साइटन वैल्यू होगा, डेसिमल के राइट साइड में जो होगा एक्सपेरिमेंटली वहां एरर होता है तो वो अनसाइटन होता है। ठीक है बच्चों, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, अब सिग्निफिकेंट समझते हैं होता क्या है सिग्निफिकेंट फिगर। तो नेक्स्ट हेडिंग बच्चों लिखिएगा significant, significant figure. Significant figure क्या होता है समझिए बच्चों। सिग्निफिकेंट फिगर, सिग्निफिकेंट फिगर का मतलब होता है ऐसा नंबर, ऐसे लिखिए, डेफिनेशन लिखिएगा बच्चों, लिखिए total number of digit, total number of digit, total number of digit in a number, किसी भी नंबर में, total number of digit in a number including, including, including last digit, including last digit, जो लास्ट डिजिट इंक्लूड करे, last digit whose value, whose value is uncertain. और लास्ट वैल्यू अनसर्टेन होता अभी हमने बताया, uncertain, whose value is uncertain is called, is called, उसी को बच्चों बोलेंगे is called significant figure, is called number of significant figure, सिग्निफिकेंट फिगर, उसी को बच्चों बोलते हैं सिग्निफिकेंट फिगर्स। मतलब total number of digit in किसी भी नंबर में including last digit whose value is uncertain, जिसका वैल्यू अनसर्टेन हो तो उसे हम लोग सिग्निफिकेंट फिगर बोलते हैं। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। सिग्निफिकेंट फिगर, अब सिग्निफिकेंट फिगर निकालने का जो तरीका है, कैसे हम लोग सिग्निफिकेंट फिगर निकालेंगे। जैसे सिग्निफिकेंट फिगर, तो अगला हेडिंग है बच्चों, नेक्स्ट हेडिंग लिखिएगा, rule for, rule for determining, rule for determining number of, number of significant, rule for determining number of significant figure. Significant figure निकालने का, डिटरमाइन करने का जो रूल है वो आपको पता होना चाहिए। कुछ रूल रेगुलेशन है, अगर उसको आप फॉलो करते हैं तो आसानी से आप सिग्निफिकेंट फिगर निकाल सकते हैं। मतलब सिग्निफिकेंट फिगर का मतलब बच्चों कि हम कोई भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, हम किसी नंबर को ऐड कर रहे हैं या सब्सट्रेट कर रहे हैं या मल्टीप्लाई या डिवीजन कर रहे हैं, तो एग्जैक्ट वैल्यू क्या हमें बताना है। वैसे एक्चुअल अगर मैथमेटिकल देखा जाए तो आएगा करेक्ट, कुछ भी आप आस ला सकते हो मैथमेटिकल, लेकिन एक्सपेरिमेंटल अगर देखा जाए फिजिक्स और केमिस्ट्री में तो उसको आप कौन सा वैल्यू बताओगे, तो वो सिग्निफिकेंट रूल को फॉलो जो करेगा उसी को नंबर को आपको बताना है। तो ये बच्चों ध्यान दीजिएगा। देखिए जैसे रूल नंबर फर्स्ट देखिएगा, all, all non zero, all non zero digit, all non zero digit as well as, as well as zero, as well as zero between the, between the non zero digit, between the non zero digit, non zero digit are significant, significant figure. मतलब सभी non zero digit significant figure है, लेकिन अगर जीरो है और वो भी नॉन जीरो डिजिट के बीच में जीरो अगर है तो वो भी सिग्निफिकेंट फिगर माना जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर आपसे कहा जाए बच्चों, जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल ले लेते हैं फाइव सेवन सिक्स ये है, तो अगर आपसे कहा जाए बच्चों यहाँ कितना सिग्निफिकेंट फिगर है, तो सिग्निफिकेंट फिगर आप आसानी से बता सकते हैं। कितना नॉन जीरो डिजिट है, थ्री, तो थ्री नॉन जीरो डिजिट है तो सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा थ्री। जैसे अगर आपसे कहा जाए बच्चों कि फाइव डबल ज़ीरो फोर, इसमें बताइए कितना सेकेंड सिग्निफिकेंट फिगर होगा। तो वैसे तो नॉन जीरो डिजिट दो है, लेकिन अगर जीरो अगर होता साइड में तब तो डाउट होता, लेकिन यहाँ देखो सभी नॉन जीरो डिजिट सिग्निफिकेंट है, लेकिन अगर zero between the non zero है तो वो भी सिग्निफिकेंट हो जाएगा। तो टोटल सिग्निफिकेंट फिगर होगा बच्चों फोर हो जाएगा। जीरो को कंसीडर करेंगे क्यों? क्योंकि जीरो नॉन जीरो के बीच में है, तो ये भी सिग्निफिकेंट फिगर माना जाएगा। जैसे अगर आपसे कहा जाए बच्चों टू पॉइंट, चलो बता दो टू पॉइंट जीरो फाइव या जीरो पॉइंट टू फाइव, इसमें बताना है कितना सिग्निफिकेंट फिगर होगा। तो यहाँ देखिए अब ये डेसिमल लगा है, लेकिन अगर टोटल डिजिट अगर देखें तो दो, जीरो और फाइव, तीन डिजिट है, और ये सभी ये नॉन जीरो साइड साइड में बीच में जीरो है, तो सिग्निफिकेंट फिगर अगर देखेंगे बच्चों तो थ्री आ जाएगा। यहाँ देखिएगा अब डेसिमल के पहले वाले, अब देखो ये जो जीरो है ये नॉन जीरो के बीच में नहीं है, बाहर साइड में है, तो ये सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होगा। तो केवल सिग्निफिकेंट फिगर यहाँ कितना हो जाएगा बच्चों, दो, केवल ये नॉन जीरो डिजिट आप मानेंगे सिग्निफिकेंट फिगर। तो रूल नंबर फर्स्ट ये था बच्चों, इस रूल को आपको ध्यान देना, इसके अकॉर्डिंग आप सिग्निफिकेंट फिगर आसानी से निकाल सकते हो। देखिए रूल नंबर सेकंड आपको क्या फॉलो करना, कोई भी पहला रूल क्या है, कोई भी नॉन जीरो डिजिट है या zero between the non zero digit अगर है तो वो सभी सिग्निफिकेंट फिगर होते हैं। सेकंड आपको फॉलो करना बच्चों, अगर zero to the left, zero to the left of the, of the first non zero, first non zero digit, first non zero digit in a number, in a number are not significant, significant figure. अगर मतलब कोई भी नंबर है और अगर उस नंबर में जीरो जो है, zero to the left of the non zero, non zero के अगर लेफ्ट साइड में जीरो अगर है किसी भी नंबर में, मान लेते हैं कोई नंबर एक्स वाई जेड कुछ भी है, और अगर नॉन जीरो के लेफ्ट साइड में जीरो अगर है तो वो जीरो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं कंसीडर किया जाएगा। जैसे यहाँ देखिए ये नॉन जीरो के लेफ्ट साइड में था तो उसको कंसीडर नहीं किया गया। जैसे देख लीजिए एग्जाम्पल बच्चों, जैसे अगर आपसे कहा जाए जीरो पॉइंट zero two five. अब यहाँ देखिए नॉन जीरो डिजिट कितने हैं, दो, टू एंड फाइव, और नॉन जीरो डिजिट के लेफ्ट साइड में जीरो आ गया तो वो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होगा, आर not significant figure. तो यहाँ अगर देखा जाए सिग्निफिकेंट फिगर बच्चों तो कितना होगा, यहाँ होगा केवल टू। जैसे अगर आपसे कहा जाए zero point zero zero four K G इतना आप वेट कर रहे हो, तो अगर आपसे कहा जाए कि इस नंबर में बताओ कितना सिग्निफिकेंट फिगर है, तो आप क्या करेंगे बच्चों, यहाँ जो है जैसे ये नंबर है तो अब ये फोर तो नॉन जीरो डिजिट है ना, तो नॉन जीरो डिजिट के लेफ्ट साइड में दो जीरो है और फिर डेसिमल, तो ये सब जो है सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होंगे, तो केवल सिग्निफिकेंट फिगर कितना होगा, कमेंट करके बताइए फटाफट आंसर होगा यहाँ केवल वन होगा। बच्चों कौन कौन यहाँ आ गया है, गुड मॉर्निंग, वन टॉपिक है sir, good morning genius Prince Tiwari, Ravi Kumar Nishad first, very good. ऐसे आप लोग कमेंट करते रहिए बच्चों, लाइक करिए और शेयर करिए, मैक्सिमम लोग जो है क्लास अटेंड करें। ऐसे पूरा सिस्टमेटिक वे में मैं पूरा आपको समझाऊंगा, आप शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करते रहिए साथ में, जिससे कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट करके पूछ लिया करो। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। जैसे अगर आपसे कहा जाए, एक और एग्जाम्पल आप लोग, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, एक और जीरो पॉइंट जीरो जीरो और नाइन नाइन, मान लेते हैं ये मीटर, ये कोई मेजरमेंट आपने किया, इतना वैल्यू आया, इसमें बताना बच्चों कितना सिग्निफिकेंट फिगर होगा, जल्दी से कमेंट करिए, सिग्निफिकेंट फिगर आपको बताना है, देखते हैं कितने लोग बता पाएंगे। सिग्निफिकेंट फिगर कितना होगा। अब इधर देखिएगा, ये नॉन जीरो डिजिट यहाँ दो है, नाइन नाइन, लेकिन इसके लेफ्ट साइड में जीरो है तो जीरो सिग्निफिकेंट फिगर तो होगा नहीं, तो आंसर कितना आएगा जल्दी कमेंट करिए। हाँ बहुत वेरी गुड, रवि कुमार का आंसर सही है टू, सिग्निफिकेंट फिगर आ जाएगा यहाँ टू। तो आप इस तरीके से सिग्निफिकेंट फिगर फॉलो कर सकते हैं। अभी आपको दो तरीका बताया, दो रूल बताया गया, फर्स्ट एंड सेकंड सिग्निफिकेंट निकालने का। थर्ड बच्चों पॉइंट है, थर्ड देखिएगा क्या पॉइंट है, आप स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं आगे बढ़ता हूं। थर्ड पॉइंट आपको ध्यान देना है, if a number, कोई भी नंबर अगर है, लिखता हूं मैं third rule, if a number ends, मतलब उसका एंडिंग हो रहा, एंड्स इन जीरो, अगर जीरो से एंड हो रहा है, जीरो बट कंडीशन, लेकिन these zero, but these zero these zero are, are to the right, ये जीरो राइट है, right of the decimal, right of the decimal point, decimal point, then, then, then these zero, then these zero are significant. ये जीरो क्या होंगे बच्चों? सिग्निफिकेंट होंगे। बात समझ में आया? अगर कोई भी नंबर है और वो जीरो से एंडिंग उसका हो रहा है, तो अगर जीरो से एंडिंग हो रहा है तो वो जीरो राइट साइड में अगर डेसिमल के है राइट साइड में, तो वो सिग्निफिकेंट फिगर माना जाएगा। फॉर एग्जाम्पल देखिएगा बच्चों, जैसे अगर आपसे कहा जाए 5.0, तो 5.0 एक नंबर है और इस नंबर का एंडिंग जीरो से हो रहा है और डेसिमल के राइट साइड में जीरो है, तो ये जीरो भी सिग्निफिकेंट फिगर होगा। और नॉन जीरो फाइव है तो ये भी सिग्निफिकेंट फिगर, तो सिग्निफिकेंट फिगर कितना होगा यहाँ? यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर हो जा, होगा बच्चों 2। बात समझ में आया? अब अगर आपसे कहा जाए कि 2.500, इसमें बताइए सिग्निफिकेंट फिगर कितना होगा, कमेंट करके बताइए जल्दी से, कमेंट करके बताइए। प्रशांत सर भी आ गए, गुड मॉर्निंग सर। कमेंट करके बताइए सिग्निफिकेंट फिगर कितना होगा। तो सिग्निफिकेंट फिगर यहाँ दो नॉन जीरो डिजिट है, जीरो को भी आप सिग्निफिकेंट फिगर मानोगे तो 4 इसका आंसर आ जाएगा। कितना? 4। अगर आपसे कहा जाए 2.50, अब बताइए कितना सिग्निफिकेंट फिगर होगा। अब हो जाएगा बच्चों 3 सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा। अब देखते हैं अब की बार कितने लोग बता पाते हैं। अगर आपसे कहा जाए बच्चों 0.02 और ट्रिपल जीरो, अब बताइए इस नंबर का सिग्निफिकेंट फिगर कितना होगा। इस नंबर का बच्चों हमें सिग्निफिकेंट फिगर बताना है, इस नंबर का हमें सिग्निफिकेंट फिगर बताना है। मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी, तो डी में सिग्निफिकेंट फिगर कितना होगा? 4। वेरी गुड, रवि कुमार का आंसर सही है, क्योंकि अब ये तीन जीरो तो सिग्निफिकेंट फिगर होंगे और दो है नॉन जीरो तो फोर, फोर हो गया। और अगर यहाँ देखा जाए जीरो एंड ये जीरो, तो ये जीरो जो है नॉन जीरो के लेफ्ट साइड में है और डेसिमल के पहले भी जीरो जो होगा वो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होगा। प्रिंस का आंसर नहीं सही है, प्रिंस ध्यान दो, ये जीरो के जो नॉन जीरो के जो लेफ्ट साइड में जीरो होगा वही सिग्निफिकेंट फिगर होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों 4। रवि का आंसर सही है, प्रिंस थोड़ा ध्यान दीजिए, ठीक है। आगे बढ़ बच्चे, बच्चों हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। देखिए अगला पॉइंट है, अगला रूल क्या है सिग्निफिकेंट फिगर निकालने का? अगला रूल आपको बच्चों ध्यान देना है। अगर मान लेते हैं जीरो, ऐसे लिखिएगा, रूल क्या है, zero at, at the end. अगर एंड में जीरो है, at the end और राइट, और राइट ऑफ नंबर, नंबर, अगर मतलब नंबर के नम, मतलब राइट में अगर कोई नंबर है या डिजिट है उसके राइट में हो या तो एंडिंग में अगर जीरो है, these zero, these zero, these zero may or may not, may not significant figure, वो सिग्निफिकेंट फिगर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। अब बच्चों यहाँ एक हमने पिछले क्लास में बताया था, पिछले वीडियो में साइंटिफिक नोटेशन, तो साइंटिफिक नोटेशन के अकॉर्डिंग आप कह सकते हो। जैसे अगर मान लेते हैं एक नंबर मैं आपको दे रहा हूँ हंड्रेड, एनसीईआरटी का ही एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ, हंड्रेड अगर दिया है तो अब हंड्रेड की अगर हम बात करें तो इसका सिग्निफिकेंट फिगर जो है तीन हो सकता है। फर्स्ट पॉसिबिलिटी है वन, सेकंड पॉसिबिलिटी है टू, थर्ड पॉसिबिलिटी है थ्री। मतलब इस टाइप का अगर कोई नंबर हो, एंडिंग अगर जीरो से हो रहा है, तो अगर जीरो से एंडिंग हो रहा कोई भी नंबर है तो उसका तीन सिग्निफिकेंट फिगर हो सकता है बच्चों। जैसे वन और टू भी हो सकता है और मैक्सिमम थ्री हो सकता है। कैसे हो सकता है इसको आप समझिए, कैसे हो सकता है समझिए। जैसे इस हंड्रेड को बच्चों हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं one into ten to the power two लिख सकते हैं। और साइंटिफिक नोटेशन में बच्चों पिछला क्लास हम लोग उसी पर लिए थे, capital N into ten to the power N, मतलब कोई भी अगर इस टाइप का बड़ा सा नंबर अगर हो तो उसको हम कैपिटल एन, ये हो सकता है वन से लेकर के नाइन तक का कोई भी नंबर हो सकता है, ये कैपिटल एन। और एन क्या होगा, एन जो है पॉजिटिव नेगेटिव वैल्यू हो सकता है। तो इस फॉर्म में हमें लिखना होगा, तो ये इसी को बोलते हैं साइंटिफिक नोटेशन। ये पिछले क्लास में बच्चों हम लोग पढ़ चुके हैं। तो यानी हंड्रेड को हम इस टाइप से लिख सकते हैं। तो जब हंड्रेड को इस टाइप से लिखेंगे बच्चों तो यहाँ साइंटिफिक नोटेशन हो जाएगा, ये इस टाइप से लिखेंगे तो ये साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म में हो गया, तो यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा बच्चों वन, क्योंकि ये ten to the power to ये साइंटिफिक नोटेशन का फॉर्म जो है ये सिग्निफिकेंट फिगर में कंसिडर नहीं किया जाएगा। और क्या तरीका है इसको बच्चों लिखने का, इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं वन पॉइंट जीरो, बात एक ही तो है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं वन पॉइंट जीरो, तो वन पॉइंट जीरो रखेंगे into ten to the power, ten to the power two कर दें तो यहां सिग्निफिकेंट फिगर बच्चों हो जाएगा टू। बात समझ में आया?
बताइए। अब अगर इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं हंड्रेड को बच्चों, one point double zero into ten to the power two, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो अब यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर देखा जाए तो देखो यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा बच्चों थ्री, यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर हो हो गया बच्चों दो। तो आप इस तरीके से सिग्निफिकेंट फिगर आसानी से निकाल सकते हैं। मतलब कोई भी अगर इस टाइप का नंबर हो कि नॉन जीरो डिजिट पहले हो, जीरो एंडिंग में हो, तो उसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। लेकिन अगर फर्स्ट चॉइस अगर तुम्हें पूछा जाए कि कौन सा ज़्यादा सही है तो आप फर्स्ट ऑप्शन ये सेलेक्ट करोगे, ज़्यादा प्रायोरिटी इसका देना है। लेकिन ये तीनों पॉसिबल है अगर आप साइंटिफिक नोटेशन के फॉर्म में लिखते हो, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी आपको फर्स्ट ऑप्शन देना है। बात समझ में आया बच्चों? तो इस टाइप से आप साइंटिफिक नोटेशन आसानी से निकाल सकते हो। एक रूल और है, फिफ्थ रूल हम लोग देखते हैं कि कैसे साइंटिफिक नोटे, कैसे हम लोग सिग्निफिकेंट फिगर निकालते हैं। तो फिफ्थ पॉइंट देखिएगा बच्चों, देखिए फिफ्थ पॉइंट या फिफ्थ रूल क्या है। Fifth rule, counting, counting the number of object. जैसे कोई भी नंबर काउंट किया गया, उसका ऑब्जेक्ट मतलब आ गया कोई भी, जैसे फॉर एग्जांपल आप ले लो, फॉर एग्जांपल आप ये कह सकते हो कि मान लेते हैं दो टू बाल है, टू बाल हो, या आपसे कहा जाए ट्वेंटी एक्स है, या आपसे कहा जाए, आपसे कुछ भी कहा जाए कि टेन पेन है, इस टाइप का कोई भी मतलब ऑब्जेक्ट आपने काउंट किया, तो अगर इस टाइप का कोई भी ऑब्जेक्ट आपने काउंट किया तो यहाँ जो सिग्निफिकेंट होगा have, have infinite, infinite significant, have infinite significant, मतलब यहाँ सिग्निफिकेंट बच्चों इन्फिनाइट होगा, मतलब ज़्यादा हो सकता है। अगर कोई भी होल नंबर में आपको दे दिया जाए और कहा जाए सिग्निफिकेंट फिगर बताए, तो आपका आंसर क्या होगा बच्चों, इन्फिनाइट सिग्निफिकेंट फिगर। क्या होगा, इन्फिनाइट सिग्निफिकेंट फिगर। देखिए बच्चों क्यों ऐसा होगा, because क्यों ऐसा होगा, क्योंकि टू अगर है, मान लेते हैं टू बाल्स है, तो टू बाल को मैं ऐसे लिख सकता हूं ना, two point zero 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 ऐसे कुछ भी लिख सकते हैं, तो ये टू ही तो माना जाएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो, तो ये जीरो कितना भी हम ऐसे बढ़ाते चले जाएं तो इन्फिनाइट नहीं हो जाएगा, तो इसलिए इसका जो सिग्निफिकेंट फिगर बच्चों आएगा वो आंसर हो जाएगा इन्फिनाइट सिग्निफिकेंट फिगर। जैसे ट्वेंटी नंबर कोई आ रहा है तो ट्वेंटी को बच्चों हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं twenty point something zero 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 zero, तो यहाँ भी तो जीरो हम अपने अकॉर्डिंग कुछ भी लिख सकते हैं, तो यहाँ भी जो बच्चों आएगा वो सिग्निफिकेंट फिगर होगा इन्फिनाइट, इन्फिनाइट सिग्निफिकेंट फिगर होगा।
अब बच्चों सिग्निफिकेंट फिगर को फॉलो करके हमें मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, एडिशन और सब्सट्रैक्शन नंबर को करना है। तो यहाँ से भी बहुत मतलब इम्पॉर्टेंट है, हमेशा आपके एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आता रहता है, तो आपको ये पता होना चाहिए। बच्चों आप लोग कमेंट करिए, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कमेंट करिए, तभी आपको, तभी हम जो है स्पीड अपना मतलब कंट्रोल कर पाएंगे। आप कमेंट करिए कि समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर कोई डाउट हो तो मैं दोबारा रिपीट करता हूं। अगला हेडिंग देखिएगा बच्चों, मल्टीप्लिकेशन हम करते हैं, multiplication, multiplication and division, and division of significant figure. हम सिग्निफिकेंट फिगर ले लेते हैं और उसका मल्टीप्लिकेशन करते हैं और डिवीजन करते हैं। तो जैसे देखिए बच्चों, अगर हम मान लेते हैं कोई भी नंबर लेते हैं, समझिएगा बहुत इंटरेस्टिंग है। जैसे मान लेते हैं हम ले लेते हैं 2.5 इंटू 1.25, अगर ये नंबर हम लेते हैं तो जब इसका हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आप कमेंट करके बताइए क्या आंसर आएगा। 2.5 इंटू 1.25 का मल्टीप्लिकेशन करिए, जल्दी से इसका मल्टीप्लिकेशन करके आंसर बताइए। रवि, प्र-, प्रिंस, सभी लोग आंसर दीजिए जल्दी से, देखते हैं कितने लोग इसको बता पाते हैं। तो जब मल्टीप्लाई बच्चों करेंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे तो 3.125 आएगा, और ये एक्चुअल मतलब मैथमेटिकल कैलकुलेशन आप करोगे तो इतना आ रहा है। लेकिन सिग्निफिकेंट जो रूल है हमारा वो ये कहता है कि इस डिजि-, इस नंबर का जो सिग्निफिकेंट है वो 2 है। अरे भाई अगर यहाँ सिग्निफिकेंट हम निकालेंगे तो दो नॉन डी-, जीरो डिजिट है तो सिग्निफिकेंट यहाँ कितना आएगा, 2 आएगा। और अगर यहाँ देखा जाए इसका सिग्निफिकेंट फिगर तो यहाँ 3 आएगा। तो अगर मल्टीप्लिकेशन चाहे किया जाए चाहे डिवीजन किया जाए, दोनों में जो हमारा रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट जो है मिनिमम सिग्निफिकेंट फिगर वाले वैल्यू को फॉलो करेगा। मतलब यहाँ जो हम आंसर लिखेंगे उसमें भी सिग्निफिकेंट फिगर 2 ही आना चाहिए, यानी आंसर इज 3.1 ओनली। और यही हमें एक्सपेरिमेंटली रिपोर्ट करना है। इसका मतलब ये हो जाएगा रिपोर्टेड, रिपोर्टेड प्रोडक्ट हो जाएगा। मतलब एक्सपेरिमेंटली जो हमें बताना है लेबोरेटरी में वो 3.1 बताना है, नॉट 3.125। हमें क्यों, क्यों यहाँ, क्योंकि यहाँ भी सिग्निफिकेंट फिगर 2 है, तो हम मल्टीप्लिकेशन करें चाहे डिवी-, डिवीजन करें तो हम मिनिमम सिग्निफिकेंट वाले वैल्यू को फॉलो करके आंसर में लिखेंगे। ये बात आपको पता होना चाहिए बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे एक एग्जाम्पल हम बच्चों और आपको देते हैं, जैसे अगर आपसे कहा जाए Four point three two seven इसको मल्टीप्लाई कर दो 2.8 से, तो इसका आंसर कितना होगा? अगर ये है तो मल्टीप्लाई करके आंसर चेक करिए। तो अगर इसको multi four point three two seven into two point eight इसका मल्टीप्लीकेशन करिए, तो मल्टीप्लीकेशन करोगे तो क्या होगा? मल्टीप्लीकेशन करके आंसर बता दीजिए जल्दी से। मल्टीप्लीकेशन अगर आप करोगे बच्चों तो आंसर आएगा twelve point eleven eleven five six ये आएगा। तो अब यहाँ जो आंसर आपको ये तो है एक्चुअल, एक्चुअल कैलकुलेशन करोगे तो ये आएगा, लेकिन आपको सिग्निफिकेंट रूल को फॉलो करके आंसर लिखना है ना। तो ये जो फर्स्ट वैल्यू है यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर फोर है, यहाँ जो देखा जाए तो यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर टू है, तो हमारा आंसर भी दो सिग्निफिकेंट फिगर होना चाहिए। तो यहाँ जो मैं आंसर बच्चों लिखूंगा केवल आंसर is twelve, यहाँ आंसर कितना आ जाएगा ट्वेल्व। यानी क्यों ट्वेल्व आ गया, यही हमारे रिपोर्टेड वैल्यू हो जाएगा। रिपोर्टेड प्रोडक्ट हमारा कितना ट्वेल्व, क्योंकि यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर बच्चों केवल है टू। तो आप आसानी से समझ सकते हैं क्यों बोला गया टू, क्योंकि यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर दो आना चाहिए, क्योंकि इसके नंबर में दो ही मिनिमम सिग्निफिकेंट फिगर आ रहा है। बच्चों एक आप लोग बताएंगे, अब की बार आप लोग कमेंट करके आंसर बताइए। अब की मैं डिवीजन कर रहा हूं, चाहे मल्टीप्लीकेशन किया जाए चाहे डिवीजन किया जाए, मतलब मेथड सेम ही है। जैसे आपसे अगर कहा जाए बच्चों अगला example four point sorry zero point four six है और इसका डिवीजन कर दो fifteen point seven three four, अगर इसका हम डिवीजन करें तो इसका आंसर बच्चों आएगा zero point zero two nine two three six. Calculator use करके मैंने जल्दी से कर दिया। तो इसका मतलब अगर इसका हम डिवीजन करते हैं ये, तो हमारा ये तो एक्चुअल कैलकुलेशन है ना, मैथमेटिकल ये कैलकुलेशन है, लेकिन केमिस्ट्री और फिजिक्स में अगर लेबोरेटरी की बात करेंगे बच्चों तो हम क्या आंसर देंगे बताइए, बताइए क्या आंसर देंगे। तो ये एक्चुअल है, लेकिन हमें अब यहां देखा जाए तो यहां बच्चों 0.46 में दो सिग्निफिकेंट फिगर है। अगर यहां देखा जाए बच्चों तो 15.734 में 5 सिग्निफिकेंट फिगर है, तो आंसर में दो सिग्निफिकेंट फिगर होना चाहिए, यानी आंसर is 0.029 तक ही रुक जाना है, क्योंकि 29 नॉन जीरो डिजिट है और सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा बच्चों कितना, यहां सिग्निफिकेंट फिगर दो है, तो this is a reported value, यही हमारा बच्चों है रिपोर्टेड वैल्यू। रिपोर्टेड वैल्यू कितना 0.29। तो ये मल्टीप्लीकेशन एंड डिवीजन का ये कॉन्सेप्ट है बच्चों, आप सिग्निफिकेंट फिगर का मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन आप फॉलो करके आंसर बता सकते हैं।
फिर से एक बार मैं रिपीट करता हूं, अगर मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन किया जाए तो सिग्निफिकेंट फिगर आप उस नंबर का आंसर के बराबर पैरेलल करेंगे, एग्जैक्ट करेंगे, जिसका सिग्निफिकेंट फिगर जिस नंबर का मिनिमम होगा, तो आंसर भी मिनिमम सिग्निफिकेंट का होना चाहिए उसी के पैरेलल। अब हम लोग करते हैं बच्चों अगला addition and subtraction. Addition and subtraction के अकॉर्डिंग हम देखते हैं कैसे सिग्निफिकेंट फिगर का आंसर चेक करेंगे। जैसे बच्चों बताइए, अगला हेडिंग आप लिख लीजिए, नोट्स बनाते रहिए, नोट्स बहुत इफेक्टिव होना चाहिए। Addition, addition and subtraction, addition and subtraction of significant figure. Significant figure का एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन अगर किया जाए तो क्या होगा, समझिएगा बच्चों। जैसे फॉर एग्जांपल आपसे कहा जाए 4.523 ये कह दे, कर दें, और 2.3 एंड 6.24 ये तीन डिजिट मैंने ऐड कर दिया, तो ऐड करके आंसर आपको बताना है। जब ऐड करोगे बच्चों तो इसका आंसर आएगा 13.063, ये आंसर आएगा। तो मैं यहाँ गलती बहुत लोग कर देते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट बच्चों, एडिशन सब्सट्रैक्शन करने के बाद सिग्निफिकेंट फिगर निकालना टफ हो जाता है, तो आप ध्यान दीजिएगा, आप गलती नहीं करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। यहाँ आप देखिएगा, अगर, अगर आप ध्यान दीजिए तो यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर है 4, सेकंड वाले में 2 है, थर्ड वाले में 3 है, तो यहाँ जो है जो डेसिमल लगा है 3 डेसिमल प्लेस है, 3 डेसिमल प्लेस है, यहाँ डेसिमल प्लेस कितना है, 3 है। यहाँ अगर बच्चों देखा जाए तो 1 डेसिमल प्लेस है, 1 डेसिमल प्लेस मतलब डेसिमल 1 पर लगा है। यहाँ देखा जाए तो 2 डेसिमल प्लेस है, 2 डेसिमल प्लेस है। तो जो हमारा बच्चों सिग्निफिकेंट फिगर होगा वो मिनिमम डेसिमल प्लेस के पैरेलल होगा, उसी को मैच करेगा। तो अगर हम इसका आंसर बच्चों देखें तो अगर इसका हम आंसर देखेंगे तो ये तो एक्चुअल है, एक्चुअल सम किया गया, लेकिन एक्चुअल सम हमें नहीं बताना होता है साइंस में, हमें इसका एग्जैक्ट सिग्निफिकेंट फिगर के अकॉर्डिंग 1 डेसिमल को फॉलो करें तो 13.0, तो 0 अब ये से फा-, 5 से ज़्यादा है तो राउंडिंग ऑफ करके इस 0 को मैं 1 लिख सकता हूँ। राउंडिंग ऑफ अभी इसी वीडियो में आगे मैं बताऊंगा आपको। तो आंसर हो जाएगा 13.1। अब 13.1 की अगर हम बात करें तो यहाँ 1 डेसिमल, यहाँ 1 डेसिमल प्लेस है, ज-, मतलब इस और इस वैल्यू को देखो मैच कर रहा है, तो ये हो जाएगा हमारा रिपोर्टेड, ये बच्चों हो जाएगा रिपोर्टेड सम। मतलब जो एक्सपेरिमेंटल आप करोगे, डेटा ऐड करोगे तो आपको यही बताना होगा। ये बात समझ में आया बच्चों, कोई दिक्कत? चलिए आगे बढ़ते हैं।
जैसे एक एग्जाम्पल बच्चों और लेते हैं, एडिशन सब्सट्रैक्शन में ये ध्यान देना है, एडिशन सब्सट्रैक्शन ऐसे आप समझ लीजिए बच्चों, ये ध्यान देना है कि आप जो रिजल्ट लिखोगे वो मिनिमम डेसिमल प्लेस वाले नंबर को फॉलो करके लिखोगे। मिनिमम डेसिमल प्लेस वाले नंबर को फॉलो करके लिखोगे तो आपका आंसर सही होगा। किसमें? एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन में। और मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन में आपको फॉलो करना बच्चों, आंसर वो लिखना है जिसका सिग्निफिकेंट फिगर मिनिमम होगा। ये दो पॉइंट अगर आप ध्यान दियो तो आपका आंसर कभी भी गलत होने वाला नहीं है। बताइए बच्चों, समझ में आया कि नहीं आया? काफी लो, कई लोग जो है लेट करके आए हैं, तो आप अगर सीरियस हो, रेगुलर वे में अगर टाइम, टाइम पर अगर क्लास लेते हो तो मैं पूरा कंसेप्चुअल केमिस्ट्री पूरा डिटेल्स में आपको समझाने वाला हूं। आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी तक सिक्स वीडियो अपलोड कर दिया गया, आप उस वीडियो को फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ सारे रेगुलर वे में अगर आप देखोगे तो आपको डिफरेंस पता चल जाएगा। आपको मैं लिख लिख करके पूरा बहुत ही इफेक्टिव वे में पूरा कंटेंट मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो आप लोग सीरियस होकर के नोट्स जरूर बनाते रहिए और आपको अदर जगह से बहुत ही डिफरेंट मिलने वाली है केमिस्ट्री। यहाँ न्यूक्लियॉन एकेडमी में हम लोग केमिस्ट्री और फिजिक्स, मैथ, बायो पैरेलल में डेली लाइव क्लास आज से चलेगा। केमिस्ट्री का टाइम आपको पता है बच्चों, नाइन टू टेन केमिस्ट्री इलेवंथ की चलेगी, फिर टेन टू इलेवन फिजिक्स रहेगा, फिर eleven to twelve bio and math रहेगा। तो आप पैरेलल में सारे सब्जेक्ट का क्लास ले सकते हैं, चाहे इलेवंथ ट्वेल्थ का भी क्लास सेम टाइम से स्टार्ट हो जाएगा। तो बच्चों हम लोग कंटिन्यू फिर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं जो भी बच्चा अटेंड कर रहा है, जो भी इस समय लाइव पर है, वो कमेंट करके अपना अटेंडेंस मतलब कर सकता है कि कौन स्टूडेंट है, वो अपना नाम जो है कमेंट करके लिख सकता है, जिससे हम लोगों को पता रहे कि कौन-कौन वीडियो को फॉलो कर रहा है, कौन-कौन सीरियस स्टूडेंट है। तो आप कमेंट करके अपना नाम जरूर लिखते रहिए। अगला, अगला बच्चों मैं एक और दे रहा हूँ एडिशन 154.2 एंड 6.1 एंड प्लस कर दिया जाए 23, इनको ऐड करना है बच्चों। अगर इसको ऐड किया जाए तो अब बताओ, अगर ऐड करोगे तो क्या होगा? दोनों को ऐड कर दिया 3 पॉइंट और इसको ऐड करेंगे तो 183। तो ये बच्चों हो गया हमारा एक्चुअल, ये बच्चों हमारा हो जाएगा क्या, एक्चुअल सम, ये एक्चुअल सम है। लेकिन हमें रिपोर्ट क्या करना है बच्चों, हमें रिपोर्ट क्या करना है, हमें रिपोर्ट करना है मिनिमम डेसिमल प्लेस वाले नंबर के बराबर आंसर देना है। तो यहां देखो मिनिमम डेसिमल कितना, 1, यहां मिनिमम डेसिमल, डेसिमल प्लेस, यहां भी 1 डेसिमल प्लेस है, यहां तो जीरो डेसिमल प्लेस है। इसका मतलब, इसका मतलब डेसिमल प्लेस को हमें नहीं लिखना है। तो आंसर इस बच्चों 183 ही आंसर, पॉइंट यानी डेसिमल के आगे हमें किसी भी नंबर को लिखने की जरूरत नहीं है। शिवम कुमार, शिवम शर्मा, नमस्ते बेटा, नमस्ते। लेट हो गया आज तुम्हारा। रविंद्र कुमार तिवारी, आप लोग लेट, काफ़ी लेट करके ज्वाइन किए हैं, रेगुलर वे में क्लास लेते रहिए, ठीक है, ओके। तो 183 ये आ जाएगा इसका आंसर, क्योंकि यहाँ जो 23 है इसका डेसिमल प्लेस जीरो है, तो इसका भी डेसिमल प्लेस जो आंसर है, रिपोर्टेड वैल्यू हमें जो बताना है वो है डेसिमल प्लेस हमें जीरो यानी 183 हमें लिखना होगा। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग बच्चों, आप लोग रेगुलर वे में क्लास लेते रहिए, हम लोग इफेक्टिव वे में ऐसे डेली क्लास लेंगे बच्चों। आप थोड़ा सा सीरियस हो जाओ, हम लोग तो बेटर क्वालिटी आपको प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। थोड़ा सा नेटवर्क और इंटरनेट प्रॉब्लम होने के वजह से हम लोग अभी लेट में थोड़ा स्टार्ट किए, लेकिन अब रेगुलर वे में डेली क्लास हम लोग लेंगे, ठीक है बच्चों। आगे हम लोग बढ़ते हैं एक सब्सट्रैक्शन का। देखिए एडिशन सब्सट्रैक्शन का रूल सेम ही है। जैसे मैं एक नंबर लेता हूं बच्चों, अगला देखिएगा वो 18.4215 ये है, और इसमें से माइनस कर दो 6.01, अगर आप माइनस कर दो बच्चों तो आ जाएगा इसका आंसर। अगर मैथमेटिकली देखा जाए तो 12.4115 ये आंसर आएगा मैथमेटिकली अगर देखा जाए तो। अब ये मैथमेटिकली अगर देखा जाए ये एक्चुअल सम सब्सट्रैक्शन आ रहा है, लेकिन हमें आंसर क्या बोलना है सिग्निफिकेंट फिगर के अकॉर्डिंग हमें आंसर बोलना है। अब देखो यहां अगर देखा जाए तो डेसिमल प्लेस कितना है बच्चों, यहां टू डेसिमल प्लेस है, देखिए दो नंबर है डेसिमल के राइट साइड में, तो यहां टू डेसिमल प्लेस है, डेसिमल प्लेस बच्चों दो है, यहां डेसिमल प्लेस फोर है, लेकिन आंसर आपको टू डेसिमल प्लेस वाला लिखना होगा। बहुत सही, वेरी गुड, शिवम शर्मा का आंसर सही है। तो अब क्या करोगे, यहां अगर देखोगे तो 12.41 41 ही लिख करके छोड़ना है। क्यों? क्योंकि यहां डेसिमल पॉइंट जो है दो डेसिमल प्लेस है, तो हमें दो डेसिमल प्लेस को ही फॉलो करना है। तो this is a reported value, ये हो जाएगा रिपोर्टेड वैल्यू होगा, तो आपको ये आंसर देना होगा। सही है, शिवम शर्मा दो है, वेरी गुड, दो डेसिमल पॉइंट के आगे लिखेंगे, बहुत सही, वेरी गुड। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं बच्चों। छोटा सा टॉपिक है, लगभग काफी लंबा क्लास चल गया अभी, अभी मान करके चलो आपको 10 मिनट और क्लास लेना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं बच्चों आपको बताने वाला हूं, राउंडिंग ऑफ। केमिस्ट्री में इसका अगर देखा जाए तो वैसे एक्सपेरिमेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से इसका यूज है, वैसे कभी-कभी कंपटीशन में आ जाता है कैलकुलेशन टाइप का, वैसे और इसका कोई रोल, रोल नहीं है कि किसी अदर जगह। तो मैं राउंडिंग ऑफ भी आपको सिखाने वाला हूं। देखिए राउंडिंग ऑफ है क्या, फिजिक्स में भी आपको बच्चों पढ़ना, जितना मैं आपको पढ़ा दिया, अगर आपको ये पता है फिजिक्स में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो इसलिए केमिस्ट्री वाले फिजिक्स को भी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं अगर आपको ये वीडियो अच्छे से आप देख लेते हैं। देखिए राउंडिंग ऑफ कैसे आप समझेंगे। नेक्स्ट हेडिंग बच्चों है राउंडिंग ऑफ।
राउंडिंग ऑफ क्या है, कैसे आप निकालेंगे, ध्यान दीजिएगा। राउंडिंग ऑफ देखो बच्चों, राउंडिंग ऑफ बहुत ही आसान आइडिया है। राउंडिंग ऑफ कैसे, राउंड ऑफ कर दो। राउंड ऑफ कैसे करते हैं, मान लेते हैं हमारे पास एक नंबर है 3.43, इसका हमें दो सिग्निफिकेंट तक राउंडिंग ऑफ करना है। हमें इसका बच्चों टू सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंडिंग ऑफ करना है। तो हम मान लेते हैं इसका हम दो सिग्निफिकेंट फिगर तक ले जा रहे हैं। तो ये ध्यान देना है दो पॉइंट बच्चों। अगर मान लेते हैं जिसका राउंडिंग ऑफ हम कर रहे हैं उसके अगर जो नंबर अगर फाइव से ज्यादा है, तो फाइव से अगर ज्यादा है, फाइव से अगर ज्यादा है तो उसके पहले वाले नंबर में एक ऐड कर दो, और अगर लास्ट वाला नंबर फाइव से कम है तो जो है बस वही आपको लिख देना है। तो यहां देखा जाए थ्री, तो थ्री क्या है, small than, small than five, five से तो छोटा है। तो अगर इसका हम राउंडिंग ऑफ करेंगे बच्चों तो आंसर is 3.4। Shivam Sharma नहीं बेटा 3.5, फाइव नहीं 3.4 क्यों? क्योंकि 3 इज ये स्मॉल देन 5, 5 से 3 छोटा है। तो अब ये छोटा है तो जो है बस जैसे है उसी टाइप, टाइप का 3.4 आपको लिख देना है, ठीक है। अब यहां ध्यान दीजिए, अगर 3.26 है बच्चों, इंटरेस्टिंग। अब शिवम शर्मा आंसर बताइए, आंसर बताइए सर, आंसर बताइए शिवम जी। तो अब क्या करोगे बोलो, 3.26। अब यहां 6 क्या है, यहां 6 जो है ये लार्ज है, बिगर है, बिगर देन 5, 5 से बड़ा है। तो अब 2 में एक ऐड करके आपको बता देना है बच्चों 3.3, 3.2 को बना देना 3, तो 3.3, ठीक है। शिवम समझ में आया? 2.3 आपने तो आगे वाला डिजिट 2 माना होगा, चलो सही है तब भी मान लेते हैं, तो आंसर आ जाएगा 3.3। बात समझ में आया बच्चों, कोई दिक्कत नहीं। अब ये दो कंडीशन तो है, अगर 5 से छोटा है, 5 से छोटा तो जितना है नंबर वही लिख देंगे, 5 से ज्यादा तो उसके पहले वाले नंबर में एक ऐड कर देंगे। तो ये तो बच्चा भी जानता है और यहां मैक्सिमम लोग सही कर भी दे देते हैं, ठीक है। तो चलो आगे हम लोग मान लेते हैं, जैसे अगर कोई डिजिट इस टाइप का दे दिया जाए, जैसे 3.25 है, मान लेते हैं 5 ही दे दे। हाँ वेरी गुड, शिवम का आंसर सही है, आंसर करते रहिए। रविंद्र तिवारी आंसर भी आप लोग कमेंट करेंगे तभी तो हमें पता चलेगा कि समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। 3.25 अगर है, अब देखो 5 ही है ना छोटा ना बड़ा, और 5 के आगे मान लेते हैं 1 2 0 कुछ भी हो जाए, 1 2 3 4 5, 5 के आगे कुछ भी अगर हो, अगर 5 है, तो फाइव है तो आप जैसे है उसी टाइप का लिख दो। लेकिन अगर ज़ीरो वन टू थ्री कुछ भी हो जाता, मान लेते हैं वन है तो वन अगर है तो आप, अब भले ही फाइव है, इसके आगे वन है तो इसमें दो में एक ऐड करके आंसर बताओगे थ्री पॉइंट थ्री। ऐसे अगर मान लेते हैं three point two five two है, अगर मान लेते हैं फिर बढ़ गया तो फिर आप आंसर इसका बताओगे बच्चों, हमें जो है फाइव, अब यहाँ हमें टू सिग्निफिकेंट का राउंडिंग ऑफ करना है शिवम, तो क्या करेंगे, अब फाइव के आगे टू बड़ा है तो फाइव भी हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है, फिर एक ऐड कर दो तो थ्री पॉइंट थ्री यहाँ भी वही लिखेंगे। जैसे अगर आपसे कहा जाए three point two five three या नाइन नाइन कर दें तो फाइव के आगे जो नंबर है बच्चों, अगर हमसे कहा जाता थ्री सिग्निफिकेंट तक बताइए तो हम फाइव को सिक्स कर देते, लेकिन हमसे कहा जा रहा है कि टू सिग्निफिकेंट तक राउंडिंग आप करिए, तो हम इस टू को थ्री कर देंगे क्योंकि फाइव के आगे नाइन है, तो आंसर यहां भी हो जाएगा three point three, three point three. बात समझ में आया बच्चों? अब जैसे मतलब ये ध्यान देना, अगर फाइव है तो फाइव, अब ये ये भी तो ध्यान देना हमें कितने सिग्निफिकेंट का राउंडिंग आप करना है, दो का करना है कि तीन का करना है, या थ्री पॉइंट टू है, आगे फाइव, फाइव के आगे नाइन है, तो हमें दो का करना है तो थ्री पॉइंट थ्री हम करेंगे। अगर हमें थ्री सिग्निफिकेंट तक का बताना होता तो थ्री पॉइंट टू सिक्स हम कर सकते थे, क्योंकि आगे वाला डिजिट नाइन है। बात क्लियर हुआ? अब ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखो दो कंडीशन बच्चों मैं आपको बता रहा हूं, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इंटरेस्टिंग। देखिए, हाँ शिवम का आंसर सही है। देखिए बहुत इंटरेस्टिंग, जैसे 3.25 केवल यही अगर है, ध्यान देना, मान लेते टू पॉइंट, अब जैसे यहां वन टू थ्री फाइव कुछ आगे बढ़ गया तो आप राउंडिंग आप कर दिए, मान लेते 3.25 ही है, या मान लेते हैं 3.250 है, कोई डिजिट ना, अगर नॉन जीरो डिजिट नहीं जीरो है, तब क्या करोगे? तो आपको बच्चों ध्यान देना है। क्या ध्यान देना है? अगर ये फाइव के पहले वाला नंबर अगर इवन नंबर है, इवन है तो जैसे है वैसे लिख दो, एज it is, मतलब जैसे है वैसे लिख दो, as it is, as it is, जैसे है वैसे लिख देंगे। कब? जब फाइव के आगे कोई डिजिट ना हो या फाइव के आगे जीरो अगर हो, तो जो हम उसके पहले का जो नंबर है अगर वो इवन में है तो जैसे है वैसे लिख देंगे। यानी क्या लिखेंगे, इसका राउंडिंग आप करें दो सिग्निफिकेंट फिगर तक तो 3.2, दो सिग्निफिकेंट तक क्या लिखेंगे 3.2। इसका अगर राउंडिंग आप किया जाए दो सिग्निफिकेंट फिगर तक तो क्या लिखेंगे 3.2, सेम वही लिख देंगे। लेकिन बच्चों अगर मान लेते हैं 3.35 हो या 3.350 हो, अब बताइए अब यहाँ देखो, अब ये जो फाइव है, अगर मतलब लास्ट डिजिट फाइव हो या फाइव के आगे जीरो हो, तो अब यहाँ आपको ध्यान देना है कि फाइव के पहले का नंबर क्या है। अब ये देखिए, ये ऑड नंबर है, क्या है बच्चों, ऑड नंबर है। तो ऑड नंबर अगर है तो उसमें आप प्लस वन ऐड कर देंगे। प्लस वन ऐड करोगे तो दो डिजिट तक सिग्निफिकेंट फिगर आपको बताना है, तो थ्री में एक ऐड कर दो तो थ्री पॉइंट फोर, और यहाँ ऑड नंबर में है तो वन ऐड कर दो तो इसका आंसर आ जाएगा थ्री पॉइंट फोर। तो ये इसका सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा, दो सिग्निफिकेंट फिगर का राउंडिंग ऑफ हो गया। बहुत सही, शिवम शर्मा का आंसर सही है, very good, odd number, very good. तो बच्चों उम्मीद करते हैं आपको ये क्लास समझ में आया होगा। कमेंट करके बताइए कितने लोगों को कोई डाउट्स है कि नहीं डाउट्स है, कितने लोग इसको समझ पाए हैं बताइए, क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? हाँ शिवम सही है, वेरी गुड, क्लियर हुआ। तो बच्चों मैं होमवर्क दे रहा हूं, आप इसका आंसर घर पर करके बताएंगे, कमेंट करके बताएंगे, no doubt, very good Shivam. चलो अगला मैं इसमें एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आपको आंसर इसका बताना है। क्वेश्चन लास्ट, बस लास्ट, ज्यादा नहीं, पांच मिनट का क्लास और बच्चों है। न्यूमेरिकल है अगला, आपको बताना है सिग्निफिकेंट फिगर क्या होगा। क्वेश्चन है how many, how many significant, how many significant figure, figures are present. NCERT का क्वेश्चन बच्चों, present in the following, in the following, इसमें आपको सिग्निफिकेंट फिगर बताना है। Ravindra Tiwari no problem, very good बाबू, समझ में आ रहा है इसका मतलब। ऐसे सीरियस रहो, आसानी से जेई और नीट निकाल सकते हो अगर इलेवेंथ में आप सीरियस रहते हो। चलो मैं कुछ क्वेश्चन लिख रहा हूं, उसका आंसर आप लोग फटाफट बता सकते हैं। Zero point zero zero two five का सिग्निफिकेंट फिगर। सेकंड बच्चों आपको बताना है दो सौ आठ का सिग्निफिकेंट फिगर क्या होगा। And third is five double zero five का सिग्निफिकेंट फिगर बताना है। And fourth is, fourth is one twenty six double triple zero का सिग्निफिकेंट बताना है। And fifth is five double zero point zero का सिग्निफिकेंट फिगर बताना है। And last is two point zero zero three four का सिग्निफिकेंट फिगर बच्चों निकालना है। तो ये आपको घर से करके बताना है, कमेंट करके आप आंसर देंगे। और कल भी इसी टाइम पर, इसी टाइम पर कल बच्चों हाँ ठीक है, स्क्रीनशॉट के लिए टाइम टाइम दे देंगे, ठीक है शिवम। कल इसी टाइम पर बच्चों आपको फिर दो का तीन, very good Dev Mishra very good, three का फोर, बहुत सही, वेरी गुड। चलो मैं आंसर लिख देता हूं, आप लोग सही कर रहे हो, देव मिश्रा वेरी गुड। इसका होगा बच्चों टू, क्यों? क्योंकि ये नॉन जीरो डिजिट है, लास्ट में नॉन जीरो डिजिट तो दो आ गया। इसका होगा बच्चों कितना? थ्री होगा, ठीक है। अगर इसका देखा जाए आंसर बच्चों तो कितना होगा बताइए? फाइव का फोर, फाइव का फोर, हाँ वेरी गुड सही है। एंड शिवम का दूसरा, दूसरा तीसरा सही है, बहुत सही। शिवम पटेल का भी सही है। डी का, डी का सिक्स, हाँ अब यहाँ एक दिक्कत है, यही मैं आपको बताने वाला हूं, समझा रहा हूं, समझिए। दूसरे का तो तीन होगा, फोर, अगर थर्ड का देखा जाए तो नॉन जीरो डिजिट के बीच में जीरो है तो यहां हो जाएगा फोर। यहां अगर बच्चों देखा जाए तो हमने बताया था हंड्रेड, हंड्रेड को मैं लिख सकता हूं one point one into ten to the power two. तो यहां मैंने कहा था कि फर्स्ट प्रायोरिटी आपको वन देना है और सेकंड तब टू देना है, थर्ड तब थ्री देना। तो वैसे तो मैक्सिमम इसका जो है थ्री होगा, क्योंकि one twenty six point triple zero लिख सकते हैं ना into ten to the power three. तो अगर देखा जाए तो इसका सिग्निफिकेंट फिगर स्टार्टिंग का जैसे हंड्रेड का वन था, ऐसे इसका भी थ्री होगा। बात समझ में आया? कोई दिक्कत? जैसे हंड्रेड का एग्जांपल मैंने समझाया था, सेम वही है। अब यहां देखो बच्चों कितना सिग्निफिकेंट फिगर हमने कहा था, अगर जीरो, अगर जीरो राइट साइड में है तो डेसिमल के, तो वो भी सिग्निफिकेंट फिगर, तो सिग्निफिकेंट फिगर यहां कितना होगा five double zero point zero, यानी सिग्निफिकेंट फिगर फोर। हाँ देव मिश्रा तीन बोला, ई का थ्री, हाँ ई का थ्री नहीं शिवम पटेल चार होगा, क्योंकि जीरो के राइट साइड, डेसिमल के राइट साइड में जीरो को भी सिग्निफिकेंट फिगर मानते हैं। बात समझ में आया? देव मिश्रा तीन, शिवम पटेल ई थ्री फोर। अब आप ऐसे समझ लीजिएगा, नोट्स एक बार फिर से बना करके उसको समझिए। अब ये लास्ट वाला बच्चों अगर देखा जाए तो कितना, तीन दो पांच, सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा बच्चों फाइव। तो this is a correct आप आंसर, और ये आंसर मतलब ये क्वेश्चन एनसीईआरटी का है, आप लोग पढ़ते रहिए, ट्राई करते रहिए। कल हम लोग फिर दस बजे अगले टॉपिक के साथ मिलते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत important law of chemical combination अगला क्लास होगा बच्चों। तो पहले आप वन से लेकर के सेवन तक का वीडियो कंटिन्यूएशन में फर्स्ट चैप्टर केमिस्ट्री इलेवेंथ का देख लीजिए। इसके बाद कल हम लोग मिलते हैं बच्चों लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन का। और कल आज का जो ट्वेल्थ का टाइमिंग बच्चों, अभी दो मिनट के बाद हम लोग ट्वेल्थ का केमिस्ट्री स्टार्ट करने वाले हैं।
ट्वेल्थ की केमिस्ट्री हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, जस्ट मतलब फाइव आफ्टर फाइव मिनट, यानी आप मान करके चलो और ही कम टाइम है ट्वेल्थ का, हम लोग सॉल्यूशन चैप्टर जस्ट स्टार्ट करने वाले हैं। तो आप लोग थोड़ा सा दो मिनट रिलैक्स करिए, फिर हम लोग मिलते हैं अगले क्लास में। ओके।
बड़ा होशियार।